हे गाइस व्हाट्स अप, स्वागत है आपका एक और गेमिंग न्यूज़ के एपिसोड में। और भाई आज वाले एपिसोड में ना बहुत तड़कती भड़कती न्यूज़ है gta 6 से रिलेटेड, साथ ही साथ Free Fire Unban से रिलेटेड भी है, तो वीडियो को इसलिए एंड तक जरूर देखना। सबसे पहली न्यूज़ है भाई, गेमिंग इंडस्ट्री जो है ना वो काफी ज्यादा सपोर्ट कर रही है यूक्रेन को, जो आपको पता ही होगा रशिया यूक्रेन का भी पूरा सीन चल रहा है, जिसमें जो यूबीसॉफ्ट है ना भाई, उन्होंने अपनी यूक्रेनियन टीम को एडवांस सैलरीज, एडिशनल फंड्स और साथ ही साथ शेल्टर्स भी प्रोवाइड करे हैं नेबरिंग कंट्रीज में। इसके अलावा भाई the Witcher and Cyberpunk 2077 के जो क्रिएटर्स है ना, उन्होंने two lakh forty three thousand US dollars जो है वो डोनेट करे है यूक्रेन की हेल्प के लिए। साथ ही साथ जो डाइंग लाइट के डेवलपर है उन्होंने भाई 2.5 लाख यूएस डॉलर्स करे है डोनेट यूक्रेन को। और इसके अलावा भी काफी सारे डेवलपर्स ने एंड गेम स्टूडियोज ने, पब्लिशर्स ने काफी सपोर्ट दिखाया यहाँ पे डोनेशन देके यूक्रेन का। तो मतलब भाई देख रहे हो ना अपनी गेमिंग इंडस्ट्री कितना ज्यादा सपोर्ट दिखा रही है यूक्रेन के लिए। अगली न्यूज निकल के आ रही है बैटलफील्ड मोबाइल के प्री रजिस्ट्रेशन से रिगार्डिंग। तो इसका जो प्री रजिस्ट्रेशन है भाई वो स्टार्ट हो चुका है प्ले स्टोर पे इंडिया में। अभी ये सिर्फ भाई एंड्रॉइड के लिए है, तो आप भी जाके भाई प्री रजिस्टर कर सकते हो। और इसके अलावा जो गेम है ना भाई वो आप एंड ऑफ 2022 तक एक्सपेक्ट कर सकते हो रिलीज हो जाएगी। अगली न्यूज निकल के आ रही है भाई इंडियन गवर्नमेंट की तरफ से। तो जो इंडियन गवर्नमेंट है ना उन्होंने भाई एवीजीसी करके एक टास्क फोर्स बनाई है for growing animation, visual effects, gaming and comic sector in India. इसके अलावा कुछ टाइम पहले आपको याद होगा मोदी जी ने एक स्पीच में भी अपने गेमिंग का जिक्र किया था और उन्होंने कहा था कि जो बच्चे हैं उनको मेड इन इंडिया गेम्स खेलनी चाहिए। बट भाई अगर इंडिया में आप फौजी जैसी गेम्स लॉन्च करोगे तो कौन ही खेलेगा, मतलब कुछ बढ़िया गेम निकालो ना, गॉड ऑफ वॉर टाइप की या फिर call of duty series type की, तभी तो लोग खरीदेंगे, इंटरेस्ट लेंगे, है ना। फौजी जैसी गेम हाइप इतनी बनाई थी लेकिन निकला गया उसके बाद कुछ भी नहीं भाई साहब। अगली न्यूज निकल के आ रही है क्राफ्टन की तरफ से। तो भाई क्राफ्टन ने 5.4 मिलियन डॉलर जो है वो इन्वेस्ट किए हैं इंडियन स्टूडियो जिसका नाम है नोटिलियस मोबाइल। तो ये स्टूडियो भाई वेल नोन है for creating very popular real cricket games. आप में से शायद काफी लोगों ने खेली भी होगी इनकी ये वाली गेम। तो let's see भाई क्राफ्टन ने इतना इन्वेस्ट कर दिया तो आगे आने वाले टाइम पे कैसी कैसी हमें मस्त मस्त मोबाइल गेम्स देखने को मिलती है। इसके अलावा भाई एपिक गेम्स ने भी कंफर्म कर दिया है कि 2022 में भी वो फ्री में बहुत तगड़ी तगड़ी गेम्स बांटने वाले हैं। तो let's see कौन कौन से टाइटल आते हैं इस लिस्ट में। अब gta 6 की बात करने से पहले भाई कुछ Free Games के बारे में बात कर लेते हैं। सबसे पहले जो एपिक गेम्स है उसमें आप 3 मार्च तक भाई क्रिस टेल्स को रिडीम कर सकते हो फ्री में। इसके अलावा पीएस प्लस की गेम्स की बात करी जाए तो आपको यहाँ पर स्क्रीन पर देख सकते हो, एक तो है गोस्ट रनर, दूसरा है टीम सोनिक रेसिंग, तीसरी है Ghost of Tsushima Legends and चौथी है आर्क सर्वाइवल इवोल्व। इसके अलावा एक्सबॉक्स गोल्ड की बात करी जाए तो इसमें आपको ये चार गेम्स देखने को मिल जाएगी। पहली है the Flame in the Flood, second है अ स्ट्रीट पावर सोकर, तीसरी है भाई सेक्रेड टू एंड चौथी है स्पंज बॉब्स ट्रूथ और स्क्वायर। तो भाई ये सारी की सारी आप गेम्स रिडीम कर सकते हो फ्री ऑफ कॉस्ट, मतलब अगर पीएस की सब्सक्रिप्शन है या एक्सबॉक्स गोल्ड है तो। बाकी एपिक गेम्स वाले के लिए कोई सब्सक्रिप्शन नहीं चाहिए, अपना फ्री में रिडीम करके मस्त गेम खेलो। अगली न्यूज है भाई हमारी फेवरेट गेम gta 6 की। तो इसकी जो रिलीज डेट आपको पता ही होगा, पहले बात चल रही थी कि भाई 2024 में आएगी, फिर 2025 में आएगी, तो ऐसी कुछ कंफर्म नहीं हो रहा था। बट अब जो भाई लीक्स या रूमर्स निकल के आ रहे हैं ना, ऐसा कहा जा रहा है कि 2023 के एंड तक ये गेम आ जाएगी, या फिर आप 2024 की स्टार्टिंग में भी लगा सकते हो। तो भाई ये न्यूज़ सुन के मैं तो बहुत मस्त खुश हूँ। अब ये सच हो जाए तो बढ़िया है, मैं तो कह रहा हूँ 2022 के एंड में ही ले आओ। इसके अलावा काफी लोग पूछते रहते हैं कि भाई ये जो गेम है कौन से कंसोल्स या किन प्लेटफॉर्म में देखने को मिलेगी। तो भाई देखो अभी तक तो जो न्यूज़ निकल के आ रही है ना उसके हिसाब से ये हमारे करंट जेन कंसोल्स में देखने को मिलेगी। PS5 हो गया, Xbox One X हो गया और साथ ही साथ PC पे भी हो गया। बट चांसेस ये भी है कि भाई खाली कंसोल में आए फिर उसके एक डेढ़ साल बाद PC में आए। वैसे अगर पुराना पैटर्न देखा जाए तो भाई जैसे GTA 5 launch हुई थी तो वो PS4 के साथ साथ PS3 पे भी आई थी, तो कह तो सकते हैं ये कि भाई GTA 6 जो है वो PS5 के साथ साथ PS4 में भी लॉन्च होनी चाहिए। बट क्योंकि अभी गैप इतना लंबा है, मतलब दो साल वेट करना है हमें लगभग, तो उस टाइम तक PS5 या फिर जो करंट जेन कंसोल है लगभग सब लोगों के पास होंगे, तो शायद ही PS4 पे आए। बाकी आ गई तो भाई बढ़िया चीज है ना। अगली न्यूज है भाई हमारी Free Fire Unban को लेकर। तो यहाँ पर हमें दो अपडेट्स देखने को मिले। सबसे पहले जो गरेना का इंस्टा पेज है उन्होंने अपना नेम चेंज कर दिया है इंडिया ऑफिशियल फ्री फायर से Garena free fire max India. आपको याद होगा मैंने फ्री फायर बैन वाली वीडियो में बताया था कि जो इनकी फ्री फायर मैक्स गेम है वो बैन लिस्ट में नहीं है, उसको आप अभी भी डाउनलोड करके खेल सकते हो। तो इसलिए अब शायद से फ्री फायर का फोकस उसी में है जब तक फ्री फायर वापस नहीं आ जाती। सेकंड अपडेट है भाई इसकी कंपनी से रिलेटेड। तो जो SEA करके कंपनी है ना, मैंने आपको बताया था, वो भाई चाइनीज नहीं है जबकि सिंगापुर की है। तो उन्होंने यहाँ पर पूछा गया कि क्यों फ्री फायर को बैन किया गया जबकि वो एक सिंगापुर की कंपनी है, और साथ ही साथ उन्होंने कोई भी भाई डेटा ट्रांसफर या स्टोर नहीं किया है चाइना में इंडियंस का। तो let's see भाई उनको कब तक जवाब मिलता है, और अगर जवाब मिलता है तो उसके बाद क्या एक्शन लिया जाता है, क्या फ्री फायर वापस आती है या फिर वापस से लॉन्च होगी वही जैसे BGMI PUBG का सीन हुआ था इंडियन सर्वर्स में, तो वो सब आपको टाइम आने पे पता चल जाएगा। अब ये तो हो गई भाई गेमिंग न्यूज। अब बात करते हैं इंडियन गेमिंग क्रिएटर्स के बारे में। सबसे पहले तो भैया जी हमारे beast boy shub ने जो है वो वापसी कर ली है यूट्यूब पे नौ महीने बाद। तो उन्होंने ये वीडियो डाली है जिसको मैंने पूरा देखा, आप भी देख सकते हो, नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। उसमें उन्होंने पूरा बताया कि क्यों वो ब्रेक पे गए थे, और ये ब्रेक थी तो छोटी बट करते करते नौ महीने की हो गई। बट अब उन्होंने बोला अपनी वीडियो में कि अब वो रेगुलर अपने गेमिंग चैनल पे जो है वो वीडियोस पोस्ट करते रहेंगे। सेकंड न्यूज निकल के आ रही है भाई mythpat की तरफ से। तो उनका जो चैनल है वो किसी प्रॉब्लम में पड़ गया, तो उन्होंने अपने इंस्टाग्राम में बताया। पहली स्टोरी उन्होंने डाली, today was one of the worst day of my life, so much stress. फिर उसके बाद उन्होंने दूसरी स्टोरी डाली, I don't want to worry you patties, so I will tell you it's not health issue और anything, it's related to my channel. तो जो भी बात है भाई वो चैनल से रिलेटेड ही है। और फिर उसके बाद थर्ड स्टोरी उन्होंने डाली है, ये आप स्क्रीन पर देख सकते हो। तो जहां तक मुझे लग रहा है भाई एज सच चैनल पे कुछ इशू बड़ा तो इतना नहीं हुआ होगा, बट कुछ ना कुछ ऑब्स्टेकल्स आए होंगे जिसकी वजह से भाई परेशान हो गए होंगे वो। तो let's see अगर वो फ्यूचर में बताते इसके बारे में कुछ तो हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। तीसरी न्यूज निकल के आ रही है टोटल गेमिंग की तरफ से। तो फ्री फायर के बैन के बाद उन्होंने एक ट्वीट किया था 21 फरवरी को, जहां पे उन्होंने बोला कि वो अपडेट देंगे बहुत जल्दी फ्री फायर से रिलेटेड। बट उसके दो दिन बाद उन्होंने वापस एक ट्वीट किया और कहा कि कोई अपडेट नहीं है भाई फ्री फायर से रिलेटेड, अभी के लिए फ्री फायर मैक्स से ही काम चलाना पड़ेगा, क्योंकि जैसे कि मैंने आपको बताया फ्री फायर मैक्स जो है वो अवेलेबल है प्ले स्टोर पे, आप वहां से जाके डाउनलोड कर सकते हो। तो यार ये थी कुछ पिछले एक डेढ़ हफ्ते की gaming news and Indian gaming creators के बारे में न्यूज। आई होप आपको आज का एपिसोड पसंद आया होगा, पसंद आए तो लाइक कर देना। चैनल पर नए हो, गेमिंग से रिलेटेड देखने, कंटेंट देखने का शौक है या नॉलेज आप गेन करना चाहते हो टाइम टू टाइम, तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, till then good bye and as always तीखे रास्तों पे नहीं पड़ना फीका।